दोस्तों, आप देख रहे हैं Sundar Bihar. आज Sunday है और मैं हाजिर हूं Sunday comment box लेकर के। मछली के शिकार से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है जो Sundar Bihar चैनल के ऊपर कमेंट में आता है, हम कोशिश करते हैं उसी दिन जवाब देने के लिए। अगर कोई सवाल ऐसा है जिसको समझाने के लिए समय चाहिए तो उसको हम comment box में शामिल करते हैं ताकि हमारे व्यूअर को अच्छा से समझ में आ सके। दोस्तों, आपके मन में भी अगर कोई सवाल है तो प्लीज़ हमसे सवाल कीजिए, हम कोशिश करेंगे आपके सवालों का जवाब देने के लिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, देखते हैं आज का पहला अगला कमेंट है धर्मेश प्रसाद के तरफ से। लिखते हैं कि सर दोबारा रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, मुझे सिल्वर मछली का चारा बताइए। देखिए सर, इस चैनल के ऊपर सिल्वर, सिल्वर मछली का चारा बहुत सारा हमने अपलोड किया है। मैं आपको कमेंट में भी जवाब दिया हूँ। तीसरा आपका कमेंट आया तो मैं सोचा कि comment box बनाने से पहले आपको जवाब दिया जाए, क्योंकि आपको जल्दी से जल्दी जवाब चाहिए था। देखिए, मैं इंतज़ार कर रहा था comment box में क्लियर जवाब देने के लिए। तो देखिए, सिल्वर मछली के लिए आपको चाहिए एक कप गेहूं का आटा, एक कप सोयाबीन पाउडर, जो सब्जी बनाने के लिए बड़ा-बड़ा सोयाबीन होता है इस्तेमाल करते हैं हम बाज़ार से खरीद कर, उसको मसल करके पाउडर बना लीजिए। इसके अलावा आपको चाहिए थोड़ा सा उसमें शहद। इसके अलावा लहसुन, लहसुन का एक टुकड़ा लीजिएगा, उसको निचोड़ करके थोड़ा सा रस निकालिएगा और इसके अंदर मिला दीजिएगा। मिलाने के बाद से अच्छा तरीका से गूंधिएगा। गूंध करके आप इस चीज़ को सिल्वर मछली शिकार के लिए इस्तेमाल करेंगे। इसमें आपको कॉमन कार्प भी आएगी और जो ग्रास मछली है वो भी थोड़ा बहुत पकड़ती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ सर इस तरीक़ा से शिकार करेंगे। अगर आपको शिकार मिलता है दोस्त तो वापस आकर के ज़रूर रिप्लाई कीजिएगा। Thank you sir. अगला कमेंट है राकेश शर्मा के तरफ से। लिखते हैं कि केवई मछली ठंडी में शिकार कैसे करें, इसका तरीका बताइए और जल्दी चारा भी बताइए जिससे जल्दी शिकार हो। देखिए सर, केवई मछली को शिकार करने के लिए आपको चाहिए गेहूं का चोकर और मुर्गी का अंडा। दोनों को मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद से जहां आप शिकार करना चाहते उस जगह पे थोड़ा-थोड़ा गोली बनाकर, गोल लड्डू जैसा बना करके पानी में डालिए। इसके बाद से आपको गेहूं के आटा में थोड़ा सा मुर्गी का अंडा मिक्स करना चाहिए और मिक्स करके उसी जगह पर आप शिकार करेंगे, बेहतर शिकार होता है। Thank you sir. अगला कमेंट है राम चौहान के तरफ से। लिखते हैं कि सर नमस्कार, आप मुझे बस कॉमन कार्प का चारा बताइए क्या खाती है। मैं आपके चारा बताते हो तो उसमें सिर्फ rohu या दूसरा मछली लगता है, कॉमन कार्प नहीं लगता है। देखिए सर, कॉमन कार्प को शिकार करने के लिए इस चैनल पर वीडियो अपलोड है, लेकिन मैं आपको अभी सर्दी का मौसम है, इस मौसम के लिए एक और बेहतरीन चारा बता रहा हूँ। आप उबला हुआ आलू और उबला हुआ मटर यानी छेमी जो होता है उसका दाना ले लीजिए, दोनों बराबर क्वांटिटी में लीजिएगा और दोनों को मसल करके बिल्कुल भुरता बना दीजिएगा। तो आप उसको कच्चा दोनों को पीस सकते हैं या उबाल करके उसको चटनी जैसा बना सकते हैं। उसके बाद से आप इसको एक कप गेहूं के आटा में मिक्स कीजिए। मिक्स करने के बाद से आप इसका चारा तैयार कर लीजिए। ध्यान रखना है, एक कप आपको छेमी चाहिए, एक कप मसला हुआ या पीसा हुआ आलू चाहिए और एक कप गेहूं का आटा चाहिए। तीनों का क्वांटिटी बराबर होगा। फिर आप इससे शिकार करेंगे, बेहतर शिकार होगा। Thank you sir. अगला कमेंट है नफीस खान के तरफ से, लिखते हैं कि सर आपने जो मुझे मछली पकड़ने का तरीका बताया था वो बहुत सही था, मेरे को बहुत सारी अच्छी मछली और बहुत सारी मिली। बोलते हैं कि मिली, मेरे को बहुत मछली और अच्छी मिली। देखिए सर, मैं कोशिश करता हूं कि हमारे व्यूअर को आसान और बिल्कुल बिना परेशानी के कम समय में चारा तैयार करें और मछली का शिकार करें। इसके लिए हम लोग रात को और दिन को दोनों टाइम रिसर्च करते रहते हैं। हमारा पूरा टीम इसमें मिला होता है। तो हमारा यही प्रयास होता है कि आपको या हमारे दूसरे व्यूअर है उनको आसानी से फ़ायदा पहुंचे। तो दोस्त, अगर आपको फ़ायदा पहुंचता है तो कमेंट कीजिए, जैसे इन्होंने किया है कमेंट कीजिएगा तो हमें भी अच्छा लगता है कि हमारे व्यूअर को फ़ायदा पहुंच रहा है। मैं आपको अगेन thank you बोलता हूं नफीस साहब, आपने कमेंट किया। अगला कमेंट है मानव ओपी की तरफ से, लिखते हैं कि भाई मछली का चारा कुछ बताइए जिसका फेवरेट चारा हो, तुरंत मछली पकड़ ले। देखिए सर, मछली का फेवरेट चारा मौसम के ऊपर भी डिपेंड करता है कि किस मौसम में और कहाँ शिकार कर रहे हैं। तो बेहतर है कि गर्मी के मौसम में किस तरीके से शिकार करें, सर्दी के मौसम में किस तरीके से शिकार करें, इसको समझना। उसके बाद से आप चारा में थोड़ा बदलाव करके चारा दे सकते हैं। सर्दी के मौसम में पानी के थोड़ा गहराई में शिकार किया जाता है, गर्मी के मौसम में किनारे की तरफ शिकार कीजिए, लेकिन अगर पानी साफ है तो पानी के गहराई में ही शिकार कीजिए। लेकिन बरसात का मौसम है तो बिल्कुल किनारे की तरफ शिकार करना चाहिए। चारा में थोड़ा बहुत बदलाव होता है, खास तौर से rohu, katla, mirgal इस तरह की मछलियां हैं, इनके चारा में बदलाव होता है। बाकी दूसरी मछलियां हैं उनके चारा में ज़्यादा बदलाव की ज़रूरत नहीं होता है। तो कभी भी सर्दी के मौसम में ख्याल कीजिए कि अगर rohu, katla इस तरह की मछलियों का शिकार कर रहे हैं तो आपको हींग हींग जो इस्तेमाल करते हैं उसका थोड़ा सा अंश चारा में मिलाना चाहिए। अगर आपने शहद इस्तेमाल किया है तो शहद थोड़ा ज़्यादा बढ़ा करके डालिए। यही चीज़ होता है सर्दी के मौसम में। शैवाल जो होता है पानी के अंदर ग्रीन कलर का, उसका भी इस्तेमाल करते हैं मछली शिकार के लिए, तो यही फ़र्क होता है। Thank you sir. दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, मैं कोशिश करूंगा अगले comment box में बाकी लोगों का जवाब देने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।